नमस्कार आप देख रहे हैं स्वतल खबर जन की अवाज सचाई के साथ लखीमपुर खीरीकान के बाद पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत समेट तमाम कांग्रेसी नेताओं ने विरोध में एसेसपी कार्याले पहुँच कर अपनी गिरफतारी दी पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने केंद्रिया राज्य मंत्री को बर्खास्त करने की मांग की है उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्रिया मंत्री के बेटे ने ही किसानों को कुछला है पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि देश में अगोशित ताना शाही हो गई है उन्होंने कहा कि मंत्री के बेटे और उसके साथियों को गिरफतार किया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि जिस भी राज्य में अराजकता है वहां कि सरकार को तत्काल बर्खास्त करना चाहिए उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी के नेताओं को लखीम पूर जाने से रोका जा रहा है यह लोग तंत्र की हत्या है हरीश रावत ने कहा कि पूरे देश भर में कॉंग्रस आंदोलन चलाएगी और जगा जगा अपनी गिरफ्तारियां देगी उनको पुचला है मारा है यह लोगतंत्र की सबसे कलंग फूर घटना यह तेवल किसानों की हत्या नहीं है बलकि यह लोगतंत्र की भी हत्या और यह घटना करने से पहले मानि मंत्री के लोगू द्वारा कहा गया तुम प्रस्वेस्षन में आ रहे हो तुम को सबक शिकाने का काम करें और किसान पूरे देश भर में थीन काले कानूनों को वापस लेने की मांग कर रहे हैं आप कानून वापस लेने के बजाए आप किसानों को पहले तो आपने ठंड गरम वेचे भगने के लिए ठोड़ दिया और अब आपके लोग उनको अपनी गारियों से कुचलने का काम कर रहे हैं तो ये एक बहुत सर्मनाथ वाच्छा है और हम चाहते हैं कि ऐसी हत्यारी सरका चाहिए वो राज सरकार हो उसको इस्तीफा देना चाहिए और जो केंद्री मंत्री हैं जिनके बेटे ने सर्मनाख हत्या की है उनको वर्खास किया जाना चाहिए और जो हत्यारे हैं मंत्री जी के बेटे के सयोगी साथी है उन सब को भी गरबदार किया जाना चाहिए उनको गाहंदी जी को गरबदार किया गया है और हमने तइक कि आया कि देज वर में कॉंग्रेस जंग जगों जगों आंदोरन करेंगे गरबदाड़ियां देंगे और आज नेरा-दून के कॉंगरिस जन ऑल्प सूफणा पर यहां पर गिरबदारी देने के लिए आये हैं और ये लोकांतिक अधिकारों के रक्षय का सवाल है लोत तंत बचाने का सवाल है भारत के संविधान को बचाने का सवाल है और इसमें कॉंग्रेस कहीं इसमें इसकी अगवाई करेगी और इस लड़ाई को हम अंजाम तक नहुंचा करके ही मानेंगे पंजाब के अंदर जगो जगो जवर्दस्ट प्रदस्टन हो रहे हैं और शाम के अप्राहन में जो है पंजाब का मंधिमंडल भी धरने पर बैच रहा है मुख्यमंत्री पंजाब के लखिमपूर जाना चाहते थे बगेल लखिमपूर जाना चाहते थे शत्तिजगर के मुख्यमंत्री उनके हेलिकॉप्टर को पर्मिशन नहीं दी गई है हमारे जो मंत्री का लखीमपूर को जा रहे हैं उनको जगव जगव पर रोका जा रहा है ये ऐसा लग रहा है कि पूरे देश के अंदर एक अगोशित तानाशाही लागू है हमारे जो मंत्री का लखीमपूर को जा रहे हैं उनको जगव जगव पर रोका जा रहा है ये ऐसा लग रहा है कि पूरे देश के अंदर एक अगोशित तानाशाही लागू है तो इसलिए लोगतन तो बचाने की लडाई है इस लडाई को हम हर मोर्चे पर लड़ने का का आप भी जाएंगे लखीमपूर भी सारे देश्वर्टार की मदाश को जगव जबादियों से पुछला है जिससे आकोशित है और उस आकोश को कॉंग्रेस जबाद भनी दे रही है और हम जो घेज भर में करेंगे तिके सवाल केवल अब किसान और किसानू को बचाने का नहीं है बलकि लोगतन्त को बचाने का भी सवाल है यह किसानू के हत्या नहीं है लोगतन्त के हत्या है और समिधान के हत्या है उसकी रक्षा के लिए प्रिंका गांठीजुने गिरवदारी दीए देश में किसान भी गिरवदारियां दे रहे हैं और face ? मना की तुमार पिलिसर के पिलिक्शा बेगे पिलिसर कन्ग्रेस के चला देक्श कानेश पर आग्तर विनुप दनासिर, नवल किशो, भी पृताब सेंग, गौरव सागर विनुप एकिषणर We bakery भी आपिग, प्रेड़ सेंग, गॉरव से थो नवल किशो, भी आपटी दो